Hello guys and girls, let's explain channel पे आपका स्वागत है। आज हम कवर करेंगे 2011 की एक brutal crime survival thriller movie Mother's Day को। खैर इसके डायरेक्टर और मूवी के बारे में और बात करेंगे वीडियो के एंड में। ये बहुत ही क्रेजी मूवी होने वाली है क्योंकि मूवी बिना टाइम गवाए सीधे मार काट पे उतर आती है। तो चलिए हम भी बिना टाइम गवाए चलते हैं जल्दी से स्टोरी की तरफ। और हाँ गाइस, अगर आपको ऐसी मूवीज देखनी है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जहाँ आपको इन मूवीज का डायरेक्ट डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मूवी की शुरुआत होती है और एक लेडी नर्स जैसे यूनिफॉर्म में एक हॉस्पिटल की तरफ बढ़ रही होती है। आज मदर्स डे भी है। हॉस्पिटल में सिक्योरिटी के रोकने पर भी वो नहीं रुकती और मैटरनिटी वार्ड से एक बच्चे को उठाकर चल देती है। वहां की केयरटेकर ये देखकर सिक्योरिटी को बताती है और नीचे उसे एक गार्ड रोकता भी है, लेकिन वो नहीं रुकती और पास ही के एक रूम में जाकर छुप जाती है। वो गार्ड जल्दी से अपने साथी गार्ड को बुलाता है और दूसरा गार्ड आकर उल्टा पहले वाले गार्ड को बेरहमी से मार देता है। खैर ये तो था मूवी का इंट्रो। इसके बाद हम एक कपल को देखते हैं जिसमें है डैनियल सोहापी और बेथ सोहापी। कुछ देर रुको, ये जल्दी सो सैड होने वाले हैं। आज डैनियल का बर्थडे है तो उनके फ्रेंड्स भी उसके घर में आ रखे हैं, जिसमें है एक कपल ट्रे और जीना, जॉर्ज और मेलिसा, एनेट और उसका मंगेतर डेव और जूली। ये सब बेसमेंट में बर्थडे मना रहे हैं क्योंकि बाहर तूफान आने वाला है और इनका बेसमेंट टॉर्नेडो प्रूफ है। तभी तीन भाइयों को दिखाते हैं जिसमें है सबसे बड़ा भाई आइक, एडली और सबसे छोटा भाई जॉनी। इसमें से आइक थोड़ा समझदार है, लेकिन एडली एकदम साइको, एकदम ज़बरदस्ती बहस करने वाले नहीं होते वैसा है। खैर जॉनी को पेट में गोली लगी है और इन तीनों के बीच भयंकर पैनिक सिचुएशन चल रहा है। अगर फटाफट से जॉनी का इलाज नहीं होता है तो वो मर जाएगा। जॉनी ऑफ कोर्स दर्द से रो रहा था और अजीब बात तो ये थी कि वो एक छोटे बच्चे की तरह अपनी मॉम से मिलने की जिद कर रहा था, इसलिए वो लोग उसे अपने मॉम के घर ले जाने लगते हैं। और घर पहुंचते ही वो घर की हालत देखकर शॉक्ड थे और ये घर कुछ देखा देखा नहीं लग रहा। जी हाँ, ये डैनियल का ही घर है। एडली आइक से कहता है कि हम गलत घर में घुस गए हैं, लेकिन आइक कहता है कि ये हमारा ही घर है। डैनियल को ऊपर से कुछ आवाज आती है तो वो चेक करने जाता है और उसे मिलता है सरप्राइज। वो उसे गन पॉइंट पर लेकर उससे पूछते हैं कि तुम हमारे घर में क्या कर रहे हो। डैनियल उनसे कहता है कि ये तो मेरा ही घर है, अभी 2 महीने पहले ही तो खरीदा मैंने। तभी बेथ भी ऊपर आ जाती है और डैनियल उसे भागने को कहता है, लेकिन आइक से बचकर वो ज्यादा दूर नहीं भाग पाती। उनके पूछने पर बेथ उन्हें बताती है कि नीचे और 6 लोग हैं। एक बार फिर से एडली और आइक की बहस होने लगती है, लेकिन तभी बेथ उन्हें कहती है कि नीचे उनका एक फ्रेंड डॉक्टर है जो उनके भाई को बचा सकता है। आइक उससे कहता है कि तुम्हारे पास 30 सेकंड है, जल्दी नीचे जाकर डॉक्टर को लेकर आओ, नहीं तो मैं डैनियल को तो मारूंगा ही, साथ में नीचे भी सबको मार डालूंगा। बेथ को उसकी बात माननी पड़ती है। वो नीचे जाकर जॉर्ज को ऊपर लेकर आती है। जॉर्ज एक डॉक्टर था। जॉनी को देखकर वो उनसे कहता है कि अगर इसे हॉस्पिटल नहीं लेकर गए तो ये कुछ घंटों का ही मेहमान है। लेकिन वो सीधा कहते हैं कि डॉक्टर कुछ कर, क्योंकि अगर ये मरा तो तुम सब भी मरोगे। तो जॉर्ज बेथ से उसका इलाज करने के लिए कुछ सामान मांगता है और तभी उन्हें उनकी बहन लिडिया का फ़ोन आता है। वो उन्हें बताती है कि वो मॉम के साथ ही है। आइक उसे जल्दी से मॉम को लेकर घर आने को कहता है, लेकिन लिडिया कहती है कि वो अब उनका घर नहीं है। लेकिन आइक उसकी कोई बात नहीं सुनता। इतने में जूली भी ऊपर आ गई थी और मामला देखकर वो वापस नीचे भागती है और उसके पीछे एडली भी जाता है। वो वहाँ से भागने की कोशिश कर रही थी, लेकिन एडली उसे नीचे खींचता है और इससे जूली को भारी चोट लग जाती है। जूली कुछ सेकंड्स के लिए बेहोश हो गई थी। एडली ट्रे को उसे उठाने को कहता है। माहौल में टेंशन तो भरपूर था, लेकिन हंसी भी आ रही थी क्योंकि पीछे म्यूजिक ही ऐसा चल रहा था। खैर वो लोग वहाँ के दूसरे एग्जिट में ताला लगा देते हैं और जॉर्ज को छोड़कर सभी को नीचे ले जाकर सबके वॉलेट और फोन्स ले लेते हैं। आइक एडली को वहाँ नज़र रखने के लिए छोड़कर चला जाता है और उससे कहता है कि कुछ गड़बड़ मत करना, मॉम आती होंगी। एडली डेव के बालों को देखकर समझ गया था कि उसने हेयर ट्रांसप्लांट करवाया है, इसलिए मजे लेने के लिए वो उसके बालों को उखाड़ देता है। इधर ऊपर टीवी में हमें पता चलता है कि 4 लोग बैंक लूट कर फरार हैं, जिसमें से 3 तो यही है और चौथे के बारे में हमें आगे पता चलेगा। इतने में लिडिया और मॉम भी वहां पहुंच गए थे। इसे हम माँ ही बुलाएंगे। अंदर जाकर वो सबसे पहले जॉनी को देखती है और थोड़ा माँ बेटे वाला इमोशनल सीन चलता है। फिर वो जॉर्ज से उसके बेटे की जान बचाने के लिए thank you कहती है, लेकिन जॉर्ज कहता है कि उन्हें उसे हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। ये सुनकर माँ रूडली उसे मना कर देती है कि नो हॉस्पिटल। अब तक आप समझ ही गए होंगे कि ये वही मूवी के स्टार्ट वाली लेडी है जो एक बच्चे को चुरा कर भागी थी। आइक माँ को अकेले में सारा मामला बताता है कि बैंक लूटकर जब वो भाग रहे थे तो उनके एक साथी ईथन ने जॉनी पे गोलियां चलाई और सारे पैसे लेकर भाग गया। माँ कहती है कि उन्हें जल्द ही दूसरे देश जाना होगा क्योंकि पुलिस उन चारों रॉबर्स को खोज रही होगी और देश से बाहर उन्हें कोई गैब्रियल नाम का बंदा लेकर जा सकता है, लेकिन इसके लिए उन्हें कम से कम $10,000 लगेंगे जो कि उनके पास नहीं है। आइक माँ से पूछता है कि मैं जो आपको इस एड्रेस पे पैसे भेज रहा था उसका क्या हुआ। माँ उसे बताती है कि उसे तो कोई पैसे मिले ही नहीं। दरअसल माँ और लिडिया ने इस घर को 2 महीने पहले ही छोड़ दिया था क्योंकि वो इसका मॉर्टगेज लोन नहीं भर पा रहे थे और जैसे ही इस प्रॉपर्टी की नीलामी शुरू हुई वैसे ही डैनियल और बेथ ने इसे खरीद लिया और तभी से माँ और लिडिया एक ट्रेलर में रह रहे थे और ये तीनों भाई बाहर रहकर अपना जो भी 2 नंबरी काम करके इन्हें पैसे भेजते थे। लेकिन आइक पिछले 2 महीने से इसी एड्रेस पे पैसे भेज रहा था, जिससे वो समझ गए कि पैसे घर के करंट ओनर यानी कि डैनियल और बेथ ने रखे हैं। इसे कंफर्म करने के लिए वो लोग नीचे जाते हैं और माँ डैनियल से पैसों के बारे में पूछती है, लेकिन डैनियल उन्हें मना कर देता है कि उनके पास कोई पैसे नहीं आए हैं। लेकिन माँ जानती थी कि वो झूठ कह रहा है, तो माँ के कहने पर आइक और एडली ने डैनियल को सबक दे दिया। लेकिन डैनियल अब भी कह रहा था कि उसे कोई पैसे नहीं मिले हैं। खैर पैसे न मिलने पर माँ ने सबसे उनका ATM pin एक पेपर पे लिखवा लिया।
और सबकी रिंग भी ले ली। फिर माँ ने डैनियल से कहा कि तुम अपने गेस्ट को संभालोगे और तब तक आइक बेथ को लेकर पैसों का जुगाड़ करने बाहर जाएगा और वो लोग 8 बजे तक उनके घर से चले जाएंगे। और वो डैनियल को समझाती है कि अगर कुछ भी गड़बड़ हुई तो उसके एक कॉल पे आइक बेथ को जान से मार देगा। और उसने बेथ से कहा कि अगर तुमने आइक के साथ कोऑपरेट नहीं किया और अगर आइक 8 बजे तक वापस नहीं आ पाया तो वो यहाँ पर सबको मार डालेगी। तभी मेलिसा वहां से भागने लगती है, लेकिन नेडली उसके मुंह पे गोली मारकर उसे चित कर देता है। आइक बेथ के साथ मेलिसा की बॉडी लेकर जाता है और बेथ से मेलिसा की बॉडी को डस्टबिन में फेंकने को कहता है, लेकिन वो उसे देखकर उल्टी कर देती है। वो डस्टबिन भी बंद था तो आइक बॉडी को डस्टबिन के पीछे फेंक कर चला जाता है। वो बेथ को ATM लेकर आता है और बेथ उसे किसी बच्चे से उसकी माँ को दूर करने के लिए कोसे जा रही थी। मेलिसा की एक 3 साल की बेटी भी थी। आइक बेथ से कहता है कि मैंने वो किया जो मुझे मेरी फैमिली के लिए सही लगा और मौका मिलने पर तुम भी वही करोगी, ये इंसानी फितरत है। ATM से पैसे निकालते वक्त दो लड़कियां वहां पर आ जाती हैं और ज़बरदस्ती उन्हें जल्दी करने को कहती हैं, लेकिन डर के मारे बेथ से काम बन ही नहीं रहा। लड़कियों के बार बार कहने पर आइक उनके तरफ मुड़ता है। तभी बेथ उन्हें गन का इशारा कर रही थी, लेकिन तभी आइक उसे देख लेता है और फिर से काम खराब हो गया। वो उन दोनों को भी गन पॉइंट पे ले लेता है और 30 सेकंड का समय और एक नाइफ देता है और कहता है कि जो जिसको मारेगा वो बचकर जा सकता है। हड़बड़ी में एक लड़की दूसरे को मारकर भाग रही थी तो आइक ने उसे भी पीछे से उड़ा दिया। उधर घर में ट्रे बच निकलने के लिए दिमाग लगा रहा होता है, लेकिन डैनियल उसके साथ नहीं था, क्योंकि जब तक बेथ वापस नहीं आ जाती तब तक वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। कुछ देर बाद गाड़ी वाले कचरा निकालने आ जाते हैं और कचरे के पीछे उन्हें मेलिसा दिखती है, जो कि अभी तक जिंदा थी। वो उसकी हेल्प करते हैं। वेल, यहाँ घर में जॉर्ज देखता है कि लिडिया कोई मेडिसिन ले रही है, तो वो उससे पूछता है कि तुम ये क्यों ले रही हो। लिडिया उसे बताती है कि उसकी स्किन सेंसिटिव है, वो अपने स्किन के लिए ये दवाई खाती है। जॉर्ज पूछता है कि क्या तुमने डॉक्टर को दिखाया, तो लिडिया कहती है कि नहीं, क्योंकि ना तो माँ के चारों बच्चे कभी हॉस्पिटल गए थे ना ही कभी स्कूल। उन्हें बचपन से ही सब कुछ उनकी माँ ने ही सिखाया, उनके अंदर जो जहर है उसे माँ ने ही भरा। जॉर्ज उसे बताता है कि ये कोई दवाई नहीं बल्कि सिर्फ चीनी है। तुम्हारी माँ तुम्हें ये जानबूझकर देती है ताकि तुम्हारे मन में अपने स्किन को लेकर इनसिक्योरिटी रहे, जिससे तुम हमेशा अपना हर हिस्सा ढक कर रखोगी, जिससे ना किसी लड़के की नज़र तुम पर पड़ेगी और ना तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड बनेगा और ना ही तुम कभी अपनी माँ को छोड़कर जाओगी। जॉर्ज उसकी स्किन देखकर उसे बताता है कि तुम्हारी स्किन एकदम ठीक है, तुम्हें ये दवाई लेने की कोई ज़रूरत नहीं। तभी माँ वहाँ आकर लिडिया को ले जाती है। बाहर टीवी में न्यूज़ में बताया जाता है कि उनका एक साथी ईथन पकड़ा गया है और उसने अपने तीनों साथी के नाम भी पुलिस को बता दिए हैं, जो कि ऑफ कोर्स ये तीनों ही थे। और तभी उनके घर के बाहर एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है। एडली जल्दी से डैनियल को बुलाता है और माँ उसे समझा बुझाकर बाहर भेजती है। वो पुलिस उससे कहता है कि तुम्हारे घर में जो पहले रहा करते थे वो बैंक लूट के वांटेड है, तो अगर तुम्हें कुछ पता है कि वो कहाँ हो सकते हैं तो तुम बेझिझक बता सकते हो। लेकिन वो अनजान रहकर उसे कुछ नहीं बताता।
ऑफिसर उसे उसके चोट के बारे में पूछता है तो वह बास्केटबॉल का बहाना बनाकर उसे समझा देता है। लेकिन ऑफिसर उससे फिर एक बार कहता है कि अगर घर में कोई है जिसने तुम्हें बंदी बना रखा है तो अपनी आंखों को 2 बार ब्लिंक करो। लेकिन डैनियल ऐसा नहीं करता और ऑफिसर से कहता है कि सब कुछ ठीक है और फिर ऑफिसर वहां से चला जाता है। और डैनियल कर भी क्या सकता था, उसकी जगह कोई और होता तो वो भी यही करता। उसे पता था माँ के एक कॉल पे बेथ का खेल खत्म हो जाएगा, इसलिए उसके भी हाथ बंधे हुए थे। माँ घर में हर जगह उसके पैसों को खोज रही थी और वो लिडिया को भी खोजने को कहती है। यहाँ आइक को भी इनफ पैसे नहीं मिले थे तो बेथ उससे कहती है कि ट्रे का ड्राई क्लीनिंग का बिजनेस है जो कैश पे चलता है और उसके ऑफिस से हमें पैसे मिल सकते हैं, इसलिए वो ट्रे को फ़ोन करते हैं ऑफिस के सेफ का कोड जानने के लिए। ट्रे उन्हें कोड बता देता है, लेकिन बेथ उससे और कैश के बारे में पूछ रही थी, जिससे ट्रे समझ जाता है कि बेथ गन के बारे में पूछ रही है जो ट्रे सेल्फ डिफेंस के लिए अपने ऑफिस में रखता है। ट्रे उसे बता देता है कि गन कहाँ पर है। जॉनी की हालत और भी बुरी होती जा रही थी और उसके खून के छींटों से जॉर्ज भी लाल पड़ चुका था, तो वो खुद को साफ करने जाता है। और जॉनी को लग रहा था कि वो मरने वाला है और वो रो रो कर माँ से कहता है कि उसने तो आज तक किसी लड़की के साथ रोमांस भी नहीं किया। ये सुनकर माँ नीचे जाकर कहती है कि ट्रे और डेव दोनों लड़ेंगे और जो हारेगा उसकी वाइफ मेरे साथ जाएगी। यहाँ माँ क्लियरली डिवाइड एंड रूल वाली चाल चल रही है। उन दोनों के पास भी कोई ऑप्शन नहीं बचा था तो दोनों आपस में ही भिड़ गए, जिसमें ट्रे ने डेव को सुला दिया और एडली उसकी मंगेतर को ले गया ऊपर अपने साथ। लेकिन ऊपर जॉनी की हालत बुरी थी और उसकी सांसें रुक चुकी थी, लेकिन थोड़ा CPR देने पर वो दोबारा होश में आ गया। तब तक आइक ट्रे के शॉप तक पहुंच गया था और बेथ उसे कोड बताती है और सेफ खुलते ही वो उस पर गन पॉइंट करती है, लेकिन ज़्यादा कुछ नहीं कर पाती। लेकिन जैसे तैसे वो वहां से भागती है और वहां रखे सामान के बीच छुप जाती है, लेकिन ज़्यादा देर तक आइक से नहीं बच पाती। घर में पैसे खोजते हुए माँ को डैनियल और बेथ के बेटे के बारे में पता चलता है जो 6 साल की उम्र में एक कार से ठोकर लगने पर मारा गया था। उसका नाम था जेक। खैर माँ एनेट को रेडी करके जॉनी के पास लेकर जाती है और जॉर्ज उनसे कह रहा था कि इस कंडीशन में उसे आराम करना चाहिए, लेकिन माँ लिडिया को जॉर्ज को वहाँ से ले जाने को कहती है और ना चाहते हुए भी लिडिया और जॉर्ज को वहाँ से जाना पड़ता है। माँ ज़बरदस्ती एनेट के कपड़े उतार रही थी और एनेट का रोना सुनकर लिडिया और जॉर्ज भी रो रहे थे। तभी जॉनी को कुछ होता है और जॉर्ज वहाँ आकर जॉनी को देखता है और मौका पाकर वो एनेट से कहता है कि नीचे जाकर गोल्डन बॉक्स को खोलना। एडली एनेट को लेकर नीचे जाता है और वहाँ भी उसे मोलेस्ट कर रहा होता है, जो कि डेव से देखा नहीं गया और उसने एडली पे हमला कर दिया। मौके का फायदा उठाकर जीना वहां से हेल्प के लिए भागती है और ट्रे डेव को बचाने के लिए जाता है, लेकिन तब तक डेव की खोपड़ी खुल चुकी थी। जीना को बाहर भागता देख माँ ने डैनियल से उसे 3 मिनट का वक्त दिया और उसे यहाँ वापस लाने को कहा, नहीं तो वो जानता ही है कि उसके एक कॉल में बेथ का खेल खत्म। एक बार फिर से वो मरता क्या ना करता वाले सिचुएशन में था और ट्रे के रोकने पर भी वो नहीं रुकता और उसे जीना को जबरदस्ती वापस लेकर आना पड़ता है। इधर मेलिसा को दिखाते हैं जिसे हॉस्पिटल लेकर आया गया था और उसे ट्रीटमेंट भी प्रोवाइड की जा रही थी। इधर बेथ और आइक के वापस लौटते समय उनका सामना उसी ऑफिसर से होता है जो उनके घर आया था।
वो उनसे उनकी आईडी मांगता है जो कि उन पे नहीं थी, लेकिन बेथ उसे एक पेपर देती है जिससे वो समझ जाता है कि ये वही सो हैप्पी फैमिली वाली है। वो आइक से गाड़ी बंद करने को कहता है, लेकिन आइक के पास ज़्यादा समय नहीं था, तो वो बाहर निकलता है और ऑफिसर की तरफ बढ़ता है और ऑफिसर कुछ कर पाता उससे पहले आइक उस पर गन चला देता है और फिर स्टीयरिंग व्हील बेथ को थमाकर कार उसे चलाने को कहता है। बाहर देखने पर ऑफिसर अब भी जिंदा था, तो आइक उसे उस पर गाड़ी चढ़ा देने को कहता है, वरना क्या होगा ये बेथ भी जानती है और आप भी, इसलिए मैं बार बार नहीं बोलूंगा। वो गाड़ी बढ़ाती तो है, लेकिन ऑफिसर पर चढ़ाने से पहले वो गाड़ी ले जाकर ठोक देती है। थोड़ी देर बाद वो ऑफिसर उनके पास जाता है और दूर से ही बेथ से आइक के बारे में पूछता है और बेथ उसे बताती है कि वो हिल नहीं रहा है। ये सुनकर वो उनके पास जाता है, तभी आइक मौका देखकर ऑफिसर का भी गेम ओवर कर देता है। इधर घर में फुल टॉर्चरबाजी चालू था, क्योंकि उन्हें मारने के लिए माँ को कोई रीज़न नहीं सूझ रहा था, तो माँ ने पहले गर्म पानी करके ट्रे के कानों में डाला, ये कहकर कि कान होते हुए भी बात ना मानने पर कान के होने का क्या फ़ायदा। माँ ने कहा था जब तक आइक नहीं आ जाता तब तक अच्छे से बिहेव करना, लेकिन ट्रे खुद को बचाने के लिए तब से अपने हाथ पैर मार रहा था, जिसकी सज़ा उसे माँ दे रही थी अपने हिसाब से। फिर बारी थी डैनियल की, तो उसे उसने फिजिकली नहीं बल्कि मेंटली टॉर्चर किया, उसके सामने उसके मरे हुए बेटे की फ़ोटो को जलाकर। उसका मानना था कि डैनियल एक गैर जिम्मेदार आदमी है जिसने अपने बच्चे पे ध्यान नहीं दिया और एक दिन उसका बेटा रास्ते के बीच जाकर किसी गाड़ी के सामने आकर मर गया, सिर्फ डैनियल के ध्यान न देने की वजह से। इसलिए वो उसके बेटे की फ़ोटो को जला दे रही थी, क्योंकि उसके हिसाब से डैनियल वर्दी नहीं था। और एक सीक्रेट जो डैनियल छुपा रहा था वो ये था कि उसका जूली के साथ अफेयर चल रहा है और माँ को ये बात समझ आ गई थी, तो माँ जूली के बालों में अल्कोहल डलवा कर उसके बालों में आग लगवा देती है और अच्छे खासे अमाउंट में उसका स्कैल्प जलने के बाद आग बुझाती है और कहती है कि मैरिज पवित्र होता है, लेकिन इसे कौन समझाए कि बच्चे चुराना कितना पवित्र होता है। उनके जाने के बाद जीना फायर प्लेस में फायर स्टार्ट करके अपने हाथों में लिपटी प्लास्टिक को दर्द से कराहते हुए जलाती है और फिर सबको फ्री करती है। और यहाँ हॉस्पिटल में मलिसा के फेस में से गोली निकली ही थी कि तभी उसे होश आता है और वो बोल तो नहीं पा रही थी, लेकिन लिख कर उन्हें ये बताती है। एनेट को याद आता है कि जॉर्ज ने उसे गोल्डन बॉक्स खोलने को कहा था, उसे खोलने पर उन्हें नाइव्स मिलते हैं और तभी ऊपर डैनियल का एक और सीक्रेट भी सबके सामने आता है। उसे पैसे रिसीव हो रहे थे और उसने उस पैसों को एक फोटो के पीछे छुपा कर रखा था जिसे माँ ने खोज लिया था। ये देखकर वो एडली को नीचे जाकर डैनियल को लाने को कहती है, लेकिन डैनियल बाकी सबके साथ नीचे रेडी बैठा था। एडली के नीचे आते ही वो लोग उसे स्टैब करके उसके मुंह पे प्लास्टिक लपेटकर उसकी सांस रोककर फाइनली उसका गेम ओवर कर देते हैं। और एनेट तो अपना बराबर बदला ले रही थी। कान में पानी जाने के बाद ट्रे अभी थोड़ा होश में आया ही था और होश आते ही वो गन लेकर बदला लेने ऊपर जाता है और जीना भी उसके पीछे जाती है, लेकिन ठीक से होश में ना होने की वजह से जैसे ही जीना उसे छूती है वैसे ही ट्रे उस पर गन चला देता है और जब तक उसे कुछ समझ आता तब तक बहुत देर हो चुकी थी। तभी पीछे से माँ ने आकर ट्रे को भी गोली मार दी, जिससे ट्रे भी मौके पे मारा गया। नीचे जाने पर माँ को एडली की लाश दिखी तो उसने सीधा आइक को कॉल किया और बेथ को लाइन पे लिया और फोन डैनियल को पकड़ाया और दोनों की आखिरी बार बात करवाई। डैनियल ने भी अपनी वाइफ को आखिरी बार I love you कहा और माँ ने लाइन पे ही डैनियल को गोली मार दी ताकि बेथ भी वो फील कर सके जो माँ अभी फील कर रही थी। माँ एडली के बारे में आइक को बताती है, जिससे आइक भी बहुत गुस्से में था और माँ बेथ को जल्दी से घर लाने को कहती है। अब बचे थे सिर्फ जूली, एनेट, जॉर्ज और बेथ। लिडिया जूली और एनेट को ऊपर लाकर बांध देती है। तभी जॉर्ज माँ को थोड़ा सा रियलिटी चेक देता है कि तुम इन्हें इंडिपेंडेंट बनाना चाहती हो, लेकिन ना तो ये आज तक कभी हॉस्पिटल गए हैं और ना ही कभी स्कूल। तुम इनफर्टाइल हो, इसलिए तुम इन्हें खोने से इतना डरती थी कि तुमने इन्हें सिर्फ वो सब सिखाया जिससे वो इतना डर कर रहे कि तुम्हें कभी छोड़कर जा ही ना पाए। इनमें से किसी की शक्ल भी तुमसे नहीं मिलती, यहाँ तक कि इनकी शक्ल तो आपस में भी नहीं मिलती। इतना सुनते ही माँ उसके गर्दन पे चाकू रख देती है, लेकिन लिडिया माँ को समझाती है कि हमने पहले ही एडली को खो दिया है, अब जॉनी को बचाना है तो हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। एक लड़का मरा उतना ही काफी नहीं है क्या तेरे लिए? तब जाकर माँ उसे छोड़ती है और तभी आइक और बेथ वहां पर आते हैं और एक ट्विस्ट के लिए रेडी रहना। माँ आइक से जॉनी को लिडिया और जॉर्ज की मदद से ट्रेलर में ले जाने को कहती है और बेथ जूली और एनेट को वहीं पर रोक कर रखती है। माँ का लाडला होने के नाते आइक उन्हें लेकर ट्रेलर में जाता है और लिडिया को बाहर जाने को कहता है और लिडिया समझ गई थी कि वो जॉर्ज को मारने वाला है। वो आइक को बहुत समझाती है जॉर्ज को ना मारने के लिए, जिससे आइक मान भी जाता है, लेकिन जॉर्ज के खड़े होने पर जॉनी उस पर गोली चला देता है, जिससे जॉर्ज मौके पर ही मारा गया। और लिडिया भी ये देखकर शॉक में थी क्योंकि उसकी और जॉर्ज की ठीक ठाक बॉन्डिंग हो गई थी और जॉर्ज ने उनकी काफी मदद भी की थी। चाहता तो वो जॉनी के साथ कुछ भी कर सकता था अपने फ्रेंड्स का बदला लेने के लिए, लेकिन वो ऑनेस्ट रहा और अंत में उस बेचारे के साथ ये हुआ। इधर अंदर माँ उनको बताती है कि आज जितने भी लोगों ने अपनी जान गंवाई उन सबकी जिम्मेदार है बेथ, क्योंकि उसने मुझसे झूठ कहा कि उसे कोई पैसे रिसीव नहीं हो रहे हैं। इसके जवाब में बेथ कहती है कि अगर मैं सच बोल देती तो तुम हमें तभी मार देते। इसका मतलब बेथ ही सारे पैसे छुपा कर रख रही थी और बेचारा डैनियल तो सच कह रहा था। बेथ कहती है कि उसने ये सब अपने होने वाले बच्चे के लिए किया है, मतलब वो प्रेग्नेंट है और वो अपने बच्चे के साथ उन पैसों को जमा करके एक न्यू लाइफ स्टार्ट करने वाली थी। लेकिन तभी ये सब हो गया। माँ को उसकी सारी बातें बकवास लगती है तो वो उसे प्रूव करने को कहती है और प्रेगनेंसी टेस्ट में भी रिजल्ट पॉजिटिव था, जिसे देखकर ऑफ कोर्स माँ थोड़ा जलती है और उसे भला बुरा सुनाती है और वो वहां से जा ही रही होती है और मौके का फायदा उठाकर बेथ उसके सर में फ्लश का ढक्कन दे मारती है, जिससे माँ चित पड़ गई थी। और बेथ जल्दी से एनेट और जूली को फ्री करती है और एनेट को जल्दी से गैरेज से गन लेकर आने को कहती है। जूली पैनिक कर जाती है और इधर उधर भागने लगती है और बदकिस्मती से एक दरवाजा खोलने पर उसे वहां आइक दिखता है और वो उससे बचकर भाग पाती उससे पहले आइक ने उसे हमेशा के लिए भगा दिया। आइक पागलों की तरह बेथ को खोजते हुए गैरेज में आता है, जहां एनेट और बेथ दोनों छुपे हुए थे। मौका देखकर एनेट उसके पैर में पाइप रेंच से मारती है, लेकिन वो उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाते।
लेकिन आइक उनका कुछ बिगाड़ता उससे पहले एनेट ने उसका फेस ही बिगाड़ दिया और उसके ऊपर टीवी गिराकर उसका भी गेम ओवर कर दिया। तभी वहां माँ आ जाती है और आइक को मरा हुआ देखकर वो और भी पागल हो गई थी। बेथ और एनेट वहां से भागते हैं, लेकिन बेथ को कुछ ऐसा दिख जाता है जिससे वो एनेट को वहां से जाकर हेल्प बुलाने को कहती है और खुद वहीं पर रुकती है। और माँ बेथ के पीछे लग गई थी क्योंकि अब ये इसे नहीं छोड़ने वाली। बेथ वहां पर रुकी थी जेक के चीजों को गायब देखकर। खैर उनके बीच भयंकर लड़ाई चलती है, लेकिन आखिर में माँ ने बेथ को लटा दिया और वो पूरे घर में गैसोलीन छिड़क कर वहां आग लगा देती है। लेकिन तभी बेथ को भी होश आ जाता है और वो वहां पड़े चॉपिंग बोर्ड से माँ के सर पे वार करके उसे एडली और आइक के पास भेज देती है। इतने में एनेट ने मदद बुलवा ली थी और फायर फाइटर्स को वहां से एक लाइव बॉडी मिली जो कि थी जीना की। जी हाँ, जीना जिंदा थी। इनकी ये कभी ना भुला पाने वाली रात तो खत्म हो जाती है, लेकिन अब एक और ट्विस्ट बाकी है। खैर अब कुछ समय बाद का हम सीन देखते हैं जहां बेथ की डिलीवरी होने वाली थी। उसके साथ जीना, एनेट और मलिसा थी। उसकी डिलीवरी के बाद उसकी नींद खुलती है और वो देखती है कि हॉस्पिटल के अलार्म्स बज रहे हैं। बेथ अपने बच्चे को देखने मैटरनिटी वार्ड में जाती है और अनफॉर्चुनेटली उसका बच्चा वहां पर नहीं था। उसे ले जाने वाली और कोई नहीं बल्कि वो साइको माँ ही थी। जॉनी भी जिंदा बच गया था और लीडिया भी अपनी मुंह बोली माँ का पूरा साथ दे रही थी और माँ बेथ के बच्चे को गोद में लेकर उसे लोरी सुना रही थी। और इसी के साथ ये क्रेजी मूवी फाइनली हो जाती है खत्म। हाँ तो गाइज एंड गर्ल्स, ये था 2011 में रिलीज हुई एक crime survival thriller movie Mother's Day का एक्सप्लेनेशन। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इसके डायरेक्टर हैं डैरन लिन बोसमैन, सॉ 2, 3, 4 और स्पाइरल वाले। ये मूवी 1980 में रिलीज हुई सेम नेम की मूवी की अडेप्टेशन है। उसमें माँ और फैमिली न्यू जर्सी के जंगलों में रहकर साइको की तरह वहां आने वालों को मारते थे। मूवी में कोई कमी थी तो मुझे बता दो। स्टोरी से डायरेक्टिंग तक, एक्टिंग से इमोशंस तक ये मूवी परफेक्ट थी। इस मूवी को एक बार जरूर चेकआउट करना क्योंकि ये मेरे फेवरेट्स में शामिल हो चुकी है। खैर मेरे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चाहो तो वहां भी आप जुड़ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। बाकी मैं आपसे मिलूंगा एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए मेरी तरफ से सभी को बाय बाय।